नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कारोबार चैनल में। काफ़ी दिनों बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। मैं थोड़ा बिज़ी हो गया था, दो महीने काफ़ी चीज़ें बदल गई, सो उसी में मैं बिज़ी था। सो हाँ, दो महीने बाद अब मेरी थर्ड सर्विस थी जो फ्री सर्विस होती, तो मैंने वो करवाई है। मैं एक बार आपको इंटीरियर और एक्सटीरियर दिखा दूंगा सर्विसिंग के बाद कैसा हुआ है। सो, सर्विसिंग का एक्सपीरियंस अगर मैं सच सच बताऊं तो थोड़ा सा अच्छा नहीं था, क्योंकि छः घंटे ऑलमोस्ट लग गए मुझे सर्विसिंग कराने में, जबकि मुझे सिर्फ इसमें सिर्फ ऑयल चेंज हुआ था। मैंने पॉलिशिंग के लिए कहा था, मैं दिखाऊंगा कि गाड़ी में थोड़ा सा गाड़ी किसी के साथ मतलब चिपक गई थी गाड़ी, तो उसकी वजह से पेंट स्टेन्स आ गए थे, मतलब स्क्रैच था थोड़ा सा, और पेंट उसका जो वाइट गाड़ी से चिपकी थी वो लग गया था कार में। तो वो रिमूव कराने के लिए पॉलिशिंग था। तो उसमें वो होता है कि वो जो एक्स्ट्रा पेंट जो चढ़ जाता है ना दूसरी गाड़ी का ऊपर, वो हट जाते हैं, लेकिन अगर आपका कोई पेंट डैमेज हुआ होगा, आपका अपना पेंट ख़राब हुआ होगा, तो वो ठीक नहीं होता है। तो वो करवाना था। वो उसकी प्राइसिंग चौदह सौ रुपये थी, जो कि मैंने हाँ कही थी, बट क्योंकि गाड़ी साफ़ होते होते आते आते ऑलमोस्ट पाँच घंटे लग गए थे, तो मुझे लगा शायद पॉलिशिंग में और टाइम लग जाएगा, तो मैंने वो मना कर दिया। और मैं देखता हूँ ऑनलाइन लगा के कोई पॉलिश अगर मिल जाता है स्टेन रिमूवर वगैरह, तो उससे ट्राई करूँगा, अगर उससे हो गया तो ज़्यादा अच्छा है। बाकी सर्विसिंग के मतलब ऐसे बताऊँ, सफाई वफाई और लुब्रिकेशन करवाई थी, ऑयल चेंज वगैरह हुआ, तो वो सब तो नॉर्मल मतलब ठीक ही लग रहा है, उसमें कोई इशू नहीं लग रहा। बस वही था कि फाइव आवर्स लगा जेड एक्स tatamotors गुड़गांव में, जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम है मेरे लिए। तो ठीक है, मैं आपको इंटीरियर दिखा देता हूँ कि कैसा लग रहा है सर्विसिंग के बाद। ऐसा कुछ सफाई किया इन्होंने, मतलब मुझे सफाई से तो मतलब सही लग रहा है, क्योंकि गाड़ी अच्छे से साफ़ की और मैंने सामने होकर करवाया है। आप देख सकते हैं गाड़ी थोड़ा नीट एंड क्लीन दिख रहा होगा। डैशबोर्ड इसमें अभी भी वो शाइन वाला दिख रहा है। बाकी यहाँ देख सकते हैं आप गाड़ी कितनी क्लीन की है। ठीक है, वो जो दिख रहा है वो शेडो धूप का सनशाइन का वो है। बाकी अंदर से पूरा एकदम इन्होंने क्लीन तो अच्छा किया है। क्लीनिंग में मेरे को कोई वो कंप्लेंट वगैरह नहीं है, बस जो टाइमिंग वाला इशू था वो था। ये आप देख सकते हैं एकदम नीट एंड क्लीन किया है। बाकी मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ बाहर से कैसा दिख रहा है। सो, बाहर से कुछ ऐसा साइन कर रहा है। यही वाइट गाड़ी से चिपकी थी वो वाला वीडियो है, ये देख सकते हैं आप।
ये लंबा घिसा था, ये यहाँ तक चला गया था, तो इसको मैं खुद से हटा के देखूंगा। बाकी आप ये देख सकते हैं गाड़ी की जो सफाई की है, क्लीनिंग वगैरह। बाहर काफ़ी नॉइस आ रहा होगा, हवा चल रही, ठंडी आ गई एकदम। ये देख सकते हैं आप, मतलब बाकी जो सर्विसिंग के बाद जो फील आता है वो तो पूरा सही है एकदम। ये देखिए आप, पूरा यहाँ से वहाँ तक साफ़ किया है इन्होंने। मैं आपको ये दिखा देता हूँ, मैं आपको ये भी खोल के दिखाता हूँ यहाँ से कैसा दिख रहा है। ये देख सकते हैं आप, एकदम नीट एंड क्लीन है। ठीक है ठीक है। और ये मैं वहीं पे हूँ, उधर जाके थोड़ा आगे जाके लेफ्ट लेके सर्विस सेंटर है जेड एक्स मोटर्स का, मोबिलिटी करके। ठीक है, ये देख सकते हैं आप कितना नीट एंड क्लीन किया हुआ है। तो सफाई के मामले में इन्होंने काफ़ी सही किया है और मैंने खड़े होकर खुद से भी करवाया है, तो मतलब ठीक था, मतलब मुझे उसमें कोई नहीं था। बस टाइमिंग इन्होंने सिक्स आवर्स ऑलमोस्ट ले लिया मेरा, जो कि मेरे को अच्छा नहीं लगा कि सर्विसिंग में कुछ काम नहीं था, सिर्फ ऑयल चेंज वगैरह था, तो उसमें सिक्स आवर्स नहीं लगने चाहिए थे। ठीक है। सो, दोस्तों एक वीडियो मैं नेक्स्ट अपलोड करूंगा इसके बाद, जिसमें आपको मैं ये बताऊंगा मेरा एक्सपीरियंस। हाँ, मैं बिलिंग के बारे में बताता हूँ कि बिल कितना आया, क्योंकि वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सो, मैं दिखा देता हूँ आपको बिल कितना है। सो, ये आज का बिल है जिसमें मैं बता देता हूँ आपको क्या क्या है। सो, ये जो था ये इंजन ऑयल चेंज का था, जिसका मतलब अठारह सौ करके कुछ थ्री पॉइंट फाइव लीटर का जोड़ जाड़ के इन्होंने जो बनाया वो बना इक्कीस सौ का कुछ बना ये, ठीक है। उसके बाद ऑयल फिल्टर चेंज का है जो कि इन्होंने बनाया वन सेवेंटी वन रुपीज़ का है शायद, ये कुछ नहीं है, ठीक है। थर्ड फ्री सर्विस था तो लेबर चार्ज वगैरह नहीं लगा। और ये लुब्रिकेशन का है जो कि सात सौ आठ रुपये जो पड़ गया है लुब्रिकेशन का। तो ओवरऑल मैं देख के बताऊं आपको तो थ्री ज़ीरो थ्री एट का बिल बना है, थ्री थाउजेंड थर्टी एट, ठीक है। इस पे मैंने जो बताया ना वो वाइट वाला जो पेंट का जो स्टेन था उसको रिमूव करने के लिए पॉलिशिंग की जाती है, मतलब स्क्रैच जो आपका डार्क मतलब जो कलर का स्क्रैच में दिखता है ना कि कोई और गाड़ी से चिपकी होती है या दीवार से लगा होता है तो मिट्टी वगैरह, तो वो क्लीन करके मतलब आपको ग्रेइश में दिखेगा, ग्रेइश कलर नहीं करता है, जो आपका एक्चुअल कार का जो बॉडी कलर होता है उसमें जो रहता है घिसने के बाद वो दिखेगा। तो उसके चार्जेस तो वही थे, अराउंड फोर्टीन हंड्रेड बोल रहे थे, चौदह सौ रुपया। तो मेरे को टाइम लेट लग रहा था तो मैंने सोचा छोड़ देता हूँ, मैं खुद ही करवा लूँगा, या फिर मैं खुद ही ऑनलाइन कोई स्टेन रिमूवर मंगा के ट्राई करूँगा कि शायद उससे हो जाए।
ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ दोस्तों आप मुझे बताएं आपको कैसा लगा। बाकी माइलेज के बारे में जो एक साल होने को आ गया, तो एक साल के बाद जो माइलेज का एक्सपीरियंस मेरा रहा है मैं उसकी एक अगली वीडियो डालूंगा। प्लस ठंडियों में मैं आपको ये बताऊंगा कि मतलब आपके विंडशील्ड वगैरह जो थे उसमें फॉग जम जाते हैं, तो ठंडी में उसको कैसे रिमूव करना है वो मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। इतने दिनों से आप मेरे वीडियो का वेट करते रह रहे थे, काफ़ी लोगों के मैसेज भी आए हैं, कमेंट्स भी किए हैं मैंने, काफ़ी के सवाल भी थे कुछ, तो उन सबको मद्देनज़र रखते हुए मैं आप सभी को तहे दिल से नए वर्ष की शुभकामनाएं देता हूं और धन्यवाद करता हूं। मैं जानता हूं मैं थोड़ा लेट हूं, बट क्या करूं, मेरे बहुत अर्जेंसी में कहीं फंसा हुआ था तो मैं नहीं कर पाया था, लेकिन मैं अब वापस आ गया हूँ। मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ और आगे भी बनाते रहूँगा। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ tata, good bye, take care.